हेलो फ्रेंड्स, तो आज हम बनाने वाले हैं Diwali के लिए शुभ लाभ के तोरण, जो आप अपने गेट के साइड में लगा सकते हैं। अब आप उसे मंदिर के बगल में भी लगा सकते हैं, आप उसे अपने एंट्रेंस गेट पे भी लगा सकते हैं। मैंने दो वाइट Paper Plate चूज़ करे हैं और मैंने बेस के लिए येलो कलर चूज़ किया है। अब आप अपने हिसाब से कोई भी कलर चूज़ कर सकते हैं। आप ब्लू चूज़ कर सकते हैं जो बहुत ही ब्राइट लगता है, आप ग्रीन चूज़ कर सकते हैं, आप पिंक चूज़ कर सकते हैं, आप रेड भी चूज़ कर सकते हैं। फ़िलहाल के लिए मैंने येलो चूज़ किया है। और इसी के साथ इतनी सारी बातें करते हुए मेरा येलो कलर का बेस पेंट कंप्लीट हो गया। अगर आपको बेस पेंट करने के बाद ऐसा लगता है कि अभी भी मेरा पेंट कलर लाइट है तो आप डबल कोट भी कर सकते हैं। मैंने भी किया था, आप भी कर सकते हैं। अब मैंने पिंक कलर चूज़ किया है। पिंक कलर से मैं शुभ लाभ लिखने वाली हूँ। तो अभी के लिए मैं अपना लाइन बनाते हुए अपनी हल्की स्केच तैयार कर रही हूँ, स्टेंसिल जैसा तैयार कर रही हूँ। मैं लाभ लिखने जा रही हूँ। मैंने पिंक कलर चूज़ किया है क्योंकि येलो के साथ पिंक कलर बहुत ही प्यारा लग रहा था। रेड थोड़ा कॉमन लगता है, मैंने कहा चलो पिंक से ट्राई करते हैं, हो सकता है कुछ अलग लगे। समहाउ मुझे बहुत ज़्यादा प्यारा लगा। सूखने के बाद भले वो लाल ही लग रहा था, लेकिन हाँ लिखते वक्त पिंक कलर बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा था येलो के ऊपर। मैंने अब इसी के साथ लाभ लिखना कंप्लीट कर लिया है। मैंने इसको थोड़ा सा हाईलाइट कर दिया था, वीडियो स्टॉप करके मैंने इसको थोड़ा और मोटा कर दिया था। अब मैं लिखने जा रही हूँ शुभ। वैसे शुभ और लाभ का अपने में ही एक बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत अर्थ होता है। शास्त्रों के अनुसार शुभ और लाभ दोनों को गणेश जी के दो पुत्र माने गए हैं। शुभ लिखने का अर्थ ये है कि हम भगवान से ये प्रार्थना कर रहे हैं कि जो भी धन, यश और समृद्धि हमारे जीवन में, हमारे घर में आई है, वो हमेशा के लिए बनी रहे। और लाभ का अर्थ है कि हमेशा हमारे घर में लाभ का जो प्राप्ति है वो हमेशा के लिए बनी रहे। वैसे तो ये बहुत ही शास्त्रों वाला मीनिंग था, पर अगर मेरा पर्सनल ओपिनियन आप जानना चाहेंगे तो मैं यही बोलूँगी, शुभ का अर्थ मैं मानती हूँ हर चीज़ जो हमारे घर में हो हमेशा शुभ रहे। अच्छी सोच, शुभ सोच, शुभ खाना, अच्छा खाना, इसी के साथ शुभ हमेशा हमारी ज़िंदगी में बना रहे। लाभ से मैं ये मान के चलती हूँ कि लाभ जो ये शुभ हमारे ज़िंदगी में आया है, इसका लाभ हम उठा सकें। अच्छी सोच, अच्छा स्वास्थ्य, अच्छा खाना, इन सब का हम अपने जीवन में शुभ और लाभ के रूप में अच्छे से इसको अपने परिवार में सबके साथ बांट सकें। तो इतनी सारी बातें करने के बाद अब मैंने आपने देखा होगा कि त्रिकोण आकार के यानी ट्रायंगुलर शेप के छोटे छोटे मिरर्स लगाए हैं फेविकॉल लगाने के बाद दोनों प्लेट्स में, एक प्लेट जिसमें शुभ लिखा है, एक प्लेट जिसमें मैंने लाभ लिखा है। अब आप देख रहे होंगे मैंने थ्री डी आउटलाइनर लिया है वाइट कलर का, ताकि मैं अपने शुभ और लाभ दोनों को अच्छे से हाईलाइट कर सकूँ। मैंने छोटे छोटे डॉट्स दिए हैं ताकि मेरा जो शुभ और लाभ लिखा है मैंने, जो इसका फॉन्ट लिखा है अपने Paper Plate पे, ये बहुत अच्छे से उभर कर मेरे पूरे फाइनल अपीयरेंस में अच्छे से दिख पाए। अब मैंने गोटा के फूल लिए हैं और मैंने ऊन वाला धागा लिया है। अब मैं क्या कर रही हूँ, तीन मोती लिए हैं मैंने, उनको मैं अच्छे से अंदर पिरो कर और गोटा के फूल्स को साथ में लगाकर एक लाइन तैयार कर रही हूँ जो मैं शुभ में लगाऊंगी। अभी आप देखेंगे जैसे, तो अभी मैंने एक गोटे के फूल तीन मोती, फिर एक गोटे के फूल तीन मोती और फिर से एक गोटे का फूल लगाया है। अब आप देख रहे होंगे कि मैं हर बार एक गोटे के फूल के बाद एक छोटा सा आ, सिलाई ज़रूर कर रही हूँ ताकि मेरे जो मोती है जब मैं डाल रही हूँ तो वो अच्छे से फिक्स हो जाए। अब मैंने इसको एक कॉर्नर पे लगाने के लिए सिल दिया है अपनी Paper Plate पे। एक कोने पे इसलिए सिला है ताकि मुझे तीन लाइनें एक साथ लगाने को मिल जाएं जो मैं शुभ के नीचे लगाऊंगी। एक लाइन मेरी ऑलरेडी तैयार हो गई है। अभी मैंने आपको पूरा नहीं दिखाया है क्योंकि आ, मैं भी इस पर ऑलरेडी काम कर रही हूँ और मेरा कंप्लीट नहीं हुआ है। आप वीडियो के साथ जुड़े रहेंगे तो आप इनमें देख पाएंगे कि ये कैसा लग रहा है। यही सेम प्रोसेस मैंने आ, अगले में भी फॉलो किया है। अब आप देख रहे होंगे मैंने एक गोटे के फूल लगाए हैं, तीन मोती लगाए हैं, फिर से गोटे का फूल लगाया, फिर से मोती लगाकर मैंने एक और अपनी लड़ी तैयार कर ली है जो कि मैं अब शुभ के श के नीचे थोड़ा लेफ़्ट की ओर उसको लगाऊंगी ताकि बीच में मैं अपनी एक लड़ी और लगा सकूं। लेकिन इसमें एक ट्विस्ट है। अब मैंने जो बीच की लड़ी है वो थोड़ी सी अलग लगाई है ताकि मेरा जो अपीयरेंस है शुभ और लाभ का वो थोड़ा और सुंदर और बेहतर दिख पाए। अब आप देख रहे होंगे मैंने दो तो आप लोग को फाइनल दिखा दिया। तीसरा देखिए, अब मैंने एक चूड़ी से एक ये गोटे रैप करके तैयार किया था, एक गिफ्ट रैप। इसका वीडियो मैं आपके पास अगली बार फिर से डालूंगी। फिर मैंने गोटे का फूल लगा के अपने पांच गोल्डन प्लेटेड मोती डाले हैं, उसके बाद एक वाइट मोती डाला है, फिर पांच मैंने गोल्डन प्लेटेड मोती डाले हैं, उसके बाद मैंने फिर से एक वाइट मोती डाला है। इस तरह से मैंने फोर सेक्शंस बनाए हैं और आखिरी में मैंने एक गोटे का फूल लगाकर उसको बीच वाले जो गैप था उसके अंदर वापस स्टिच कर दिया है और अच्छे से नॉट बांध दी है। नॉट अच्छे से बांधिएगा ताकि आप जब भी इसको लगाएं और उतारें और दोबारा लगाएं तो उस नॉट में इधर उधर होकर वो उलझे नहीं और गिरे नहीं। अब मैंने ऊपर की ओर एक यही लाल वाला अपना ऊन यूज़ करके एक लटकाने के लिए प्रोसेस बनाया है। आप लोग वैसे चाहें तो आप डबल टेप भी यूज़ कर सकते हैं, मैंने ये यूज़ किया है क्योंकि मुझे ज़्यादा अच्छा लगा। इसी के साथ मेरा शुभ लाभ का तोरण तैयार। अगर इस वीडियो ने आपकी थोड़ी सी भी हेल्प करी हो diwali decoration में तो प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब कमेंट ज़रूर करिएगा। Wishing you all a happy Diwali.